प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ए को अ kab padhte hain। हमने कहा ए को ए को अ kab padhte hain। अब आपको समझ नहीं आया होगा कि मैं यह क्या कह रहा हूँ, ए को अ kab padhte hain। देखिए, आपके पास दो शब्द हैं, एक है नॉर्मल और दूसरा है पे। यहाँ भी ए है और यहाँ भी ए है, ठीक, यहाँ भी ए है और यहाँ भी ए है। इसके अतिरिक्त इस शब्द में कहीं भी ए नहीं है, केवल एक ही ए है और यहाँ भी केवल एक ही ए है। अब आपको सोचना है कि इस ए का उच्चारण किस प्रकार होगा। जैसे ही हम नॉर्मल नॉर्मल पढ़ते हैं, देखिए नॉर्मल, ध्यान दीजिए, म में ओ का उच्चारण हो रहा है। यहाँ पर देखिए, इसे हम पढ़ते हैं पे, यहाँ पर ए का उच्चारण ए हो रहा है, अर्थात इस ए का उच्चारण ए हो रहा है। देखिए यहाँ पर इस ए का उच्चारण ओ हो रहा था, जबकि यहाँ पर इस ए का उच्चारण ए हो रहा था। कैसे, तो किस प्रकार हुआ, इसके भी नियम हैं कि इस ए को हमें कहाँ ओ पढ़ना है और इस ए को कहाँ हमें ए पढ़ना है, और, और भी ऐसे नियम हैं। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि ए को अ kab padhte hain। देखिए, यदि किसी शब्द के अंत में L, N, R, N T, N C, एक बार फिर से, यदि किसी शब्द के अंत में L, N, R, N T, N C E इनमें से कोई भी आए तो वहाँ पर ए को अ पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इस ए को अ पढ़ रहे थे तो इसके अंत में क्या है? एल। यहाँ भी एल है, अर्थात हमने कहा था किसी भी शब्द के अंत में अगर L, N, R, N T, N, C इनमें से कोई भी आए तो वहाँ पर इस ए को अ पढ़ा जाएगा। तो इस ए के अंत में एल है जो कि इधर भी है, तो इस ए को अ पढ़ा जाएगा, जबकि यहाँ ए पढ़ा जा रहा था क्योंकि ए के बाद वाई है, तो जो हमारा इस नियम का पालन नहीं करता। तो इसके भी नियम हैं, इसके नियम अगली वीडियो में देखेंगे। तो आपको यह समझ आ चुका होगा कि ए को अ kab padhte hain। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द के अंत में L, N, R, N T, N, C इनमें से कोई भी आए तो वहाँ पर ए को हम अ पढ़ेंगे। उदाहरण के लिए देखिए, L, N, R, N T, N, C, जब ये शब्द ए के बाद आए या आते हैं तो ए को अ पढ़ते हैं। जैसे आपके सामने है कि ए के तुरंत बाद का शब्द देखना है क्या है, आर, जो हमारे इस नियम का पालन करता है, इसमें भी आर है। तो इसे हम तो ध्यान दिए, इसे हम पढ़ेंगे रे गु। तो आप यहाँ ला पढ़ेंगे तो गलत हो जाएगा क्योंकि ए के बाद आर है तो ए को अ पढ़ना है, तो हम इसे पढ़ेंगे रेगुलर, रेगुलर। ठीक उसी प्रकार नॉर्मल। प्रिय दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.